दोस्तों आज हम बात करने वाले apple के बारे में। जी हाँ, ये वही apple है जो कि सेब दिखा के लोग की किडनियां ले लेता है। खैर जोक सपाट, लेकिन बात करने वाले हैं जो apple है ना वो किस तरीके से दुनिया की सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल कंपनी बन गया है। और मतलब एक ऐसी कंपनी जब भी वो अपना कोई भी प्रोडक्ट निकालती है ना, मार्केट में ऐसी हाइप बन जाती है उसकी और ऐसी चीज़ बन जाती है कि हर कोई उसे लेना चाहता है और किसी भी कीमत में वो अपना प्रोडक्ट निकाले तो लोग उस कीमत को देने के लिए तैयार हैं। लेकिन कोई कंपनी आखिर इस स्टेज पे आखिर पहुंच कैसे गई, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। वेल, वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो interesting लगे तो लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करो यार अगर अभी तक नहीं किया तो काफी interesting और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी आने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले यार apple के बारे में बात करने से पहले उसकी हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं। यानी कि आप लोग को मालूम होगा कि apple की जो फाउंडेशन हुई थी, यानी कि जो फाउंड करी थी कंपनी, वो steve jobs ने अप्रैल फर्स्ट 1976 में करी थी अपने दो दोस्तों के साथ। दूसरे थे स्टीव वोजनियाक और थर्ड पर्सन का नाम था रोनाल्ड when, जिसको शायद ज़्यादातर लोग इस समय जानते नहीं होंगे। पूरी कहानी अलग हो जाती है, लेकिन मेन बात एक ही, जब apple कंपनी फाउंड की गई थी उनका जो पहला प्रोडक्ट का नाम था ना वो था apple वन कंप्यूटर। यस, वो एक सिंपल सा कंप्यूटर था जिसके ऊपर टाइपिंग और कोडिंग वगैरह की जा सकती थी, जिसे स्टीव वोजनियाक ने डिजाइन किया था। लेकिन उसको डिजाइनिंग के पीछे का पूरा मेन मकसद ये था कि उस समय जो कंप्यूटर्स होते थे वो बहुत बड़े होते थे। आईबीएम जैसी कंपनीज बहुत ज़्यादा चार्ज करती थी, बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर बनाती थी, बहुत महंगे बनाती थी और बोला जाता था कि जो बिजनेस यूजर्स है वही इसे यूज़ करेंगे, नॉर्मल कंज्यूमर के लिए कंप्यूटर नहीं है। लेकिन steve jobs ने यहाँ पे सोच के एक आइडिया निकाला था क्यों ना हम रेगुलर नॉर्मल इंसानों के लिए कंप्यूटर्स को निकाले। वेल, apple वन देखने को मिला। फिर apple टू जब बनाया गया तो वो पहली बार कलर ग्राफिक्स को उसने इंट्रोड्यूस किया, काफ़ी ज़्यादा हिट मशीन साबित हुई थी। उसके बाद मल्टीपल प्रोडक्ट्स उन्होंने निकाले थे। लेकिन बात ये आती है कि जब apple थोड़ी सी ज़्यादा सक्सेसफुल हो गई थी apple टू बनाने के बाद, तो वहां पे वो कंपनी को हैंडल करने के लिए जॉन स्कली को लेके आते हैं, जो उस समय पेप्सिको के चेयरमैन होते हैं। और पता है क्या होता है, शुरुआत में काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे से निकलती है और उसके बाद जो steve jobs होते हैं अपनी टीम के साथ उनका जो मोस्ट एम्बिशियस प्रोजेक्ट होता है जो कि होता है मैकिनटॉश, वो बनाने में बिजी हो जाते हैं, जो कि माउस इनपुट के साथ रिलीज किया जाता है। उस समय जब वो प्रोडक्ट रिलीज किया जाता है उसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है, मार्केट में बुरी तरीके से फेल होता है पहला मैकिनटॉश कंप्यूटर। और ये चीज़ इंटरनली देखा तो काफ़ी सारी अनबन होती है, तू तू मैं मैं बहुत सारी होती है कंपनी के अंदर, और कंपनी के अंदर यानी कि steve jobs को ही apple से निकाल दिया जाता है। ये सबसे बड़ी बात है कि एक कंपनी जिसे आपने खुद ने बना आपको उसी कंपनी से निकाल दिया गया। फिर यार देखा तो steve jobs की कहानी अलग हो जाती है, apple अपने रास्ते पे चलती है, apple का कोई हिट प्रोडक्ट आ नहीं रहा होता। steve jobs एक और नई कंपनी शुरू करते हैं जिसका नाम होता है Next Computers. Pixar animation studios वो ल्यूकस फिल्म से परचेज करते हैं, टॉय स्टोरी जैसी फिल्म को वो को प्रोड्यूस भी करते हैं, उसके लिए सॉफ्टवेयर वगैरह जो डेवलपमेंट होता है ना वो भी वो अपने इन हाउस डेवलप करते हैं। लेकिन कहानी इतनी अच्छे तरीके से चल नहीं रही होती। और उसके बाद जो apple कंपनी है वो नेक्स्ट कंपनी जो कि steve jobs की कंपनी से परचेज करते हैं, और जब कंपनी के अंदर steve jobs वापस आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि कंपनी की हालत कितनी पतली है, और उसके बाद उन्हें लगता है कि अब उन्हें ही सीईओ बनना पड़ेगा, कंपनी को संभालना पड़ेगा।
यानी कि जब steve jobs दोबारा से सीईओ बने थे, इंटर्न सीईओ बने थे, और उस समय जो apple की स्थिति ना वो इतनी अच्छी नहीं थी। उस समय बिल्कुल दिवालिया घोषित होने वाली थी, बैंक्रप्सी की कगार पर थी, कोई भी उनका जो प्रोडक्ट था वो मार्केट के अंदर नहीं चल रहा था, और जो apple जो अपना जो चार्म था ना वो खो चुकी थी। बस वहीं से steve jobs ने एक मरती हुई कंपनी को बचाया और सिर्फ बचाया ही नहीं, उसे दुनिया की सबसे सक्सेसफुल कंपनी बना दिया। ये बात हो जाती है और उस apple को हम कहते हैं apple 2.0। और उसके बाद टिम कुक के एरा के बाद जो apple 3.0 है वो आपको देखने को मिलती है। खैर ये बातें सारी अलग हो जाती हैं, लेकिन अब बात आती है apple आखिर इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ कैसे? वेल, सिंपल सी चीज़ है। शुरुआत में जब steve jobs रिटर्न हुए थे तो उनका जो पहला सक्सेसफुल और सबसे बड़ा प्रोडक्ट उन्होंने रिलीज किया था ना, वो था उनका आईमैक। यस, आईमैक एक डेस्कटॉप कंप्यूटर था, जिसके अंदर डेस्कटॉप के अंदर सारी चीज़ें निकाल दी गई थी और उसके ओएस को काफ़ी ज़्यादा सिंप्लीफाइड बनाया गया था। प्लस जो मशीन उन्होंने बनाई थी वो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती थी उस ज़माने के ट्रेडिशनल कंप्यूटर से, और ये मशीन उन्होंने क्रिएटिव प्रोफेशनल्स के लिए बनाई थी। ये चीज़ उन्होंने हमेशा से ध्यान रखी थी। और इसके बाद उन्होंने आईपॉड निकाला, फिर iphone के ऊपर आए, फिर ipad के ऊपर आए, और आगे की कहानी तो आप में से काफ़ी सारे लोगों को मालूम होगी। एक के बाद एक के बाद एक काफ़ी बड़े बड़े हिट प्रोडक्ट से मार्केट के अंदर निकालने लग गए। लेकिन आखिर इनके प्रोडक्ट का सीक्रेट क्या होता है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले तो steve jobs का एक फॉर्मूला था सिंप्लिसिटी का। यस, वो हर चीज को सिंपल रखना चाहते थे और आज भी apple जो है वो इसी फॉर्मूले पे कोई भी अपने प्रोडक्ट बनाती है ना, उसे यही सोच के डिजाइन करते हैं। एक सिंपल सा एग्जांपल लूं, apple का आप कोई भी प्रोडक्ट ले लो, उसको यूज करना बहुत ही ज्यादा आसान होता है। सात साल का बच्चा और सत्तर साल का बुढ़ा दोनों प्रोडक्ट को यूज कर सकते हैं। apple के प्रोडक्ट इस तरीके से बनाए जाते हैं कि बच्चा बुजुर्ग सब लोग एक तरीके से यूज कर पाए। ये एक फिलॉसफी उन्होंने रखी थी कि प्रोडक्ट अगर आसान होगा यूज करने में तो जो लोग हैं वो काफी हद तक आकर्षित होंगे इस प्रोडक्ट के ऊपर। यार ये उनकी काफी बड़ी चीज हो जाती है। और इसके बाद जो apple एक ऐसी कंपनी थी जो बियॉन्ड द एजेस सोचती है, यानी कि वो अभी के बारे में नहीं सोचते, वो हमेशा फ्यूचर को देख के सोचते हैं कि आने वाले फ्यूचर में क्या होने वाला है, और फ्यूचर के हिसाब से जो प्रोडक्ट होते हैं वो अभी डिजाइन करते हैं। यानी कि जब भी उनका कोई नया प्रोडक्ट आपको देखने को मिलता है उसमें कुछ ना कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो बाकी कंपनियां अभी तक कर नहीं पाई हैं, अचीव करने का सोच रही है, और वो उनसे काफी हद तक आगे रहता है। चाहे हम ipad के बारे में बात करें या फिर iphone के अंदर थोड़े छोटे जो काफ़ी सारे जो दूसरे फीचर्स मिलते हैं उनके बारे में बात करें, या फिर apple के मैकबुक वगैरह के बारे में बात करें, उनके डिज़ाइन के बारे में बात करें, सब में ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं जहाँ पे अभी नॉर्मल जो इंडस्ट्री वो अभी तक नहीं आ पाई है, लेकिन आने वाले समय में वो जब इस चीज़ के बारे में सोचेंगे तब तक apple को ऑलरेडी मार्केट में ला के हिट भी बना चुका होगा। ये एक ऐसी चीज़ होती है जो apple को थोड़ा सा अलग बनाती है, यानी कि वो हमेशा थोड़ा सा फ्यूचर का सोचते हैं। और उसको एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करूँ, यहाँ पे जब ओरिजिनल iphone रिलीज हुआ था ना, तो उसके इंटरनल जो सॉफ्टवेयर था ना उसको इस तरीके का steve jobs ने उस समय क्लेम किया था कि नॉर्मल जो स्मार्टफोन उस समय मिलते थे उनसे पाँच साल आगे की मशीन है, और डेफिनेटली 2007 का iphone और उसका जो सॉफ्टवेयर था वो दूसरे कॉम्पिटिशन के कंपैरिजन में पाँच साल आगे का ही था।
क्योंकि 2012 तक तो सिर्फ उन्हें बराबरी करने में ही समय लग गया था, क्योंकि उनका जो सॉफ्टवेयर तो उस समय बहुत ही ज़्यादा एडवांस था। इस तरीके से देखा तो apple काफ़ी ज़्यादा काम करती है। और इसके साथ जो apple के हर प्रोडक्ट में आपको जो चीज़ देखने को मिलती है ना, वो होती है क्वालिटी। अब क्वालिटी प्रोडक्ट निकालते हैं वो कहीं भी कोई भी लो स्टैंडर्ड या चीप क्वालिटी यूज़ नहीं करते। अगर हम बिल्ड के बारे में बात करें, वहाँ पे आपको प्रीमियमनेस देखने को मिलती है, चाहे ग्लास मेटल किसी का भी यूज़ करें। अगर हम इंटरनल सॉफ्टवेयर के बारे में यूज़ करें तो वहाँ भी आपको एक क्वालिटी प्रोडक्ट देखने को मिलता है। और अगर हम क्वालिटी के टर्म्स में इनोवेशन के बारे में बात करें तो वो चीज़ भी देखने को मिलती है। मतलब इनोवेशन इन द सेंस आपको ऐसे देखने को नहीं मिलता कि हर साल आपको नई इनोवेटिव चीज़ देखने को मिल रही है, लेकिन जब भी वो कोई नई प्रोडक्ट कैटेगरी इंट्रोड्यूस करते हैं मार्केट में, वो डेफिनेटली इनोवेटिव होती है। अगर हम apple के एम वन mac के बारे में बात करें, उसे हम इनोवेटिव कह सकते हैं। ओरिजिनल ipad के बारे में बात करें, उसे इनोवेटिव कहा जा सकता है। ओरिजिनल iphone को इनोवेटिव कहा जा सकता है। फेस आईडी को इनोवेटिव कहा जा सकता है। ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें जहां पे apple किसी भी चीज़ को रीइन्वेंट करती है ना, उसे वो इनोवेशन की कैटेगरी में डालते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़ ये रहती है कि apple के प्रोडक्ट के अंदर आपको जो कस्टमर एक्सपीरियंस मिलता है ना एंड यूजर का, वो काफ़ी कमाल का रहता है। यानी कि एंड यूजर जब उसे यूज़ करेगा तो उसका एक्सपीरियंस कैसा होगा, इस पर apple बहुत ज़्यादा फोकस करती है। सिंपल सी लैंग्वेज में जो apple जो है वो जब भी कोई प्रोडक्ट बनाती है ना, तो हमेशा ये देख के नहीं बनाते कि मार्केट रिसर्च क्या, फाइनेंस कंडीशन क्या है। वो ये देखते हैं कि अगर मैं खुद एक यूजर हूं, मैं एक प्रोडक्ट से क्या एक्सपेक्ट करूंगा, मैं क्या चाहूंगा कि वो क्या फंक्शन कर सकता है, और ये सोच के वो डिजाइन करते हैं। ये डिफरेंस होता है दूसरी कंपनीज और apple में। दूसरी companies market research, financial condition, market में क्या ट्रेंड है, इसको ध्यान में देती है। apple हमेशा यूजर एक्सपीरियंस को प्रायोरिटी देती है कि एग्जैक्टली जो यूजर का जो एक्सपीरियंस है वो किस तरीके का रहता है। ये भी एक चीज़ है जो कि steve jobs के एरा से अभी तक चलती हुई आ रही है। यानी कि steve jobs भी इसी चीज़ पे ध्यान देते थे कि जब भी कोई मार्केट में प्रोडक्ट निकाले तो वो एग्जैक्टली एंड यूजर उसे कैसे यूज करेगा, या फिर वो अपनी ज़िंदगी से प्रॉब्लम को सॉल्व करते थे। यानी कि जब एक बार उन्हें वॉकमैन के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही थी कि ढंग से कैसेट थी वो फंस जाती थी, प्ले नहीं होती थी, और उसी समय एक आइडिया आया था क्यों ना हम क्यों ना खुद का एक एम पी थ्री प्लेयर बनाए। अब एम पी थ्री प्लेयर मार्केट में बहुत सारे मौजूद थे, लेकिन सबके सब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड थे, और यहीं से एक सिंपल एम पी थ्री प्लेयर का आइडिया निकल के आया जो कि आगे चल के आईपॉड बना। है ना, काफी कमाल की बात ये भी। और सबसे बड़ी चीज जो apple के साथ सबसे अच्छी लगती है ना, वो ये अच्छी लगती है कि apple किसी भी चीज को अगर करता है ना तो वो अपने स्टाइल से करता है। यानी कि अगर मार्केट में अगर चीजें पहले से बन रही हैं तो वो देखे कि उसको किस तरीके से इंप्रूव कर सकते हैं और उसका बेस्ट पॉसिबल वर्जन कैसे निकाल सकते हैं। टच स्क्रीन iphone के बारे में बात करें या फिर अभी नॉच आ रहा है तो हो सकता है वो कंप्लीटली ट्रू बेजललेस iphone के ऊपर फ्यूचर के अंदर मूव करें, तो वो देखें कि उसको किस तरीके से बेटर कर सकते हैं। जब मोबाइल फ़ोन में कैमरे बहुत पहले से थे, इवन एक ज़माने में iphone के अंदर आप वीडियो रिकॉर्डिंग भी नहीं कर सकते थे, लेकिन आज के समय में iphone की वीडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी कंपैरेटिवली किसी भी दूसरे फ़ोन से काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है। तो हर बार अगर आप कुछ देखो, apple अगर कोई भी चीज़ करती है ना तो वो ये देखते हैं कि हम दूसरों से किस तरीके से बेटर कर सकते हैं। और हर बार जब भी अगर आप उनकी प्रेजेंटेशन देखो ना तो वो हमेशा अपने आप को ही कंपेयर करते हैं उनसे। यानी कि apple का अगर कोई नया प्रोडक्ट निकालेगी तो वो हमेशा अपने पुराने वाले प्रोडक्ट से कंपेयर करेगी।
वो कभी एंड्रॉयड या कॉम्पिटिशन वाले प्रोडक्ट को अपनी स्टेज पे जगह नहीं देते। ये एक चीज़ है जो apple को थोड़ा सा अलग बनाती है। तो देखा जाए तो यार ये कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती है जो apple के प्रोडक्ट्स को काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश बनाती है और यही सब के कारण वो दुनिया का सबसे बड़ा बिगेस्ट ब्रांड बना है। अब ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें करने से वो एक दिन में बन गए, नहीं, ये करने में उन्हें सालों लग गए और इतने साल तक अचीव करते करते उन्हें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, काफ़ी सारी मिस्टेक्स करी, उनको फिक्स किया और धीरे धीरे आगे बढ़े। ये एक चीज़ है जो कि हम apple से सीख सकते हैं कि धीरे धीरे अपने गलतियों से सीखना और उनको सुधार करना और उनको इंप्रूवमेंट लाते जाना और इस तरीके से काम करना कि मार्केट में apple एक ऐसी चीज़ बन के रह गया जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अलग होती है। और यही एक चीज़ है कि जब भी कोई स्पेशल कैटेगरी आती है मार्केट में तो हमेशा जो apple है ना वो उसमें सबसे ज़्यादा आगे हो जाता है। अब इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डिबेटेबल क्वेश्चन हो जाती है कि apple ने हेडफोन जैक हटाया, एयरपॉड्स निकाले, बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं दे रहा, ये सारे उनके अपने डिसीजन है। ये टिम कुक वाली apple है, थोड़ी सी अलग है, थोड़े अलग डिसीजन लेती है। हालांकि देखा तो लेकिन आज के समय में जो apple है बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है। इवन अगर हम iphone के बारे में बात करें, लीक्स इतने आते रहते हैं, प्रोटोटाइप लीक, रेंडर लीक, सारी चीज़ें आती रहती हैं, लेकिन फिर भी जब iphone का लॉन्च इवेंट होता है ना तो दुनिया में जितने भी नर्ड्स हैं ना सब लोग iphone के लॉन्च इवेंट को देखते हैं, क्योंकि अगर सारी चीज़ों ने फिर भी पता है फिर भी देखें, क्योंकि हमेशा उसमें कुछ ना कुछ नया देखने को मिलता है। और apple जब भी कोई भी चीज़ करता है ना तो हमेशा उसमें एप्पलनेस लेके आता है और उसको हमेशा नई तरीके से करना रहता है। अगर हम बात करें उनके इवेंट्स वगैरह की तो उनके इवेंट की जो क्वालिटी रहती है इस लेवल की रहती है कि आप लोगों को देखने में मज़ा आ जाता है। मतलब लोग किसी दूसरी कंपनी का लॉन्च इवेंट देखें ना देखें, लेकिन apple जब भी अपना लॉन्च इवेंट करती है उसे तो काफ़ी लोग देखना पसंद करते हैं। और शायद यही कुछ चीज़ें जो धीरे धीरे apple को थोड़ा यूनिक बनाती हैं और लगता है कि इसी यूनिकनेस के कारण apple को इतनी दम आती है कि वो किसी भी प्राइस का चार्ज कर सकते हैं लोगों से। यानी कि iphone का प्राइस वो कुछ भी रखे, उन्हें मालूम है कि जो लोग हैं ना वो लेंगे, और यहाँ पे जो apple वो बहुत सही खेल जाती है। तो यार ये apple की बात हो जाती है। ये कुछ चीज़ें जो मेरे को लगता है कि apple को काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल बनाती है। उनकी इनिशियल स्टोरी भी अच्छी थी, काफ़ी ज़्यादा इंस्पायरिंग थी, इसलिए मैंने आपको सुनाई। उसके बाद जो आगे की कहानी थी वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। और देखा जाए तो apple एक ऐसी कंपनी है जिसकी हिस्ट्री प्रेजेंट से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं और उसको अपनी लाइफ के अंदर इंप्लीमेंट करके अपनी लाइफ को भी आसान बना सकते हैं। क्योंकि apple को आप कितना भी बुरा भला कह लो, लेकिन जो काम वो करते हैं ना वो दुनिया में कोई भी नहीं कर पाता। तो यार ये कुछ बातें हो जाती है apple के बारे में। वैसे आप लोग apple कंपनी कैसे लगती है बस ये कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरे को Twitter Instagram पे फॉलो नहीं करते तो वहां मुझे फॉलो कर सकते हो। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वन में। Good bye.